How to fix OnePlus 8 camera freeze problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Camera Freeze Problem Solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए आप ओपन करते हैं अपने कैमरा को और वो जो है दोस्तों फ्रीज हो जाते हैं बिल्कुल इस तरीके से, ठीक है। आप मोबाइल को मूव कर रहे हैं लेकिन आपके जो कैमरा पे पिक्चर है वो मूव नहीं कर रहा है। तो इस तरीके का कुछ प्रॉब्लम आ जाते हैं डिवाइस में। तो ये दोस्तों बग है या फिर क्या प्रॉब्लम है? तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है आपके ऐप में प्रॉब्लम हुआ है, ठीक है, ऐप में प्रॉब्लम हुआ है और साथ ही साथ आपको ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व करना होगा आपके मोबाइल से। तो मोबाइल का जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स करने के बाद ऐप का Problem Solve करें तो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा, तो वीडियो अंत तक देखिए। और वीडियो दोस्तों शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर कैमरा फ्रीज हो जाते हैं सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट करें, ठीक है। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद आपको, अ, रिसेंट बटन पे क्लिक करना है और क्लियर ऑल पे क्लिक करके आपको क्लियर कर देना है अपना सारे रिसेंट ऐप्स। उसके बाद जाइए सेटिंग, स्क्रॉल डाउन कीजिए, ज़्यादा नीचे नहीं जाना है। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर जाइए, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक कीजिए एंड आपको मिलेगा कैमरा ऑप्शन। तो कैमरा ऑप्शन पे जाके दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, स्टोरेज एंड कैश पर क्लिक करना है, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है, ओके करते हुए आपको क्लियर कर देना है। उसके बाद आपको बैक करना है। मेक श्योर आपके सारे परमिशन को आप इनेबल करें, ठीक है, सारे परमिशन इनेबल रहना चाहिए। और उसके बाद आप चेक करके देखिए दोस्तों कैमरा का जो फ्रीज प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका होगा। साथ ही साथ सेटिंग पर जाए और यहाँ पे स्टोरेज ऑप्शन को सेलेक्ट करें, फ्री आप स्टोरेज पर क्लिक कीजिए और अपना स्टोरेज के जो कैश है उनको क्लीन कीजिए, उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगा। साथ ही साथ प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। मोबाइल पे कोई भी खास एप्लीकेशन है तो उनको डिलीट करें। साथ ही साथ मोबाइल पे कोई बैड एप्लीकेशन जो कि आपने अन-, अननोन वेबसाइट से उसको इंस्टॉल जो किया है उसको डिलीट करें। उन सब के वजह से प्रॉब्लम आते हैं, तो आपको ये सारे सॉल्यूशन करना होगा, तब जाके Problem Solve हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ आप अपने मोबाइल को सेफ मोड पे रिस्टार्ट कीजिए अगर आपका जो कैमरा है वो दोबारा से फ्रीज होते हैं। उसके लिए आपको पावर बटन पे प्रेस करके रखना है, दबा के रखना है। उसके बाद पावर ऑफ के जो बटन है उसमें हल्का सा टच करके रखिए दो सेकेंड। उसके बाद ओके कर दीजिए, सेफ मोड पे फ़ोन रिबूट हो जाएगा। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर को चेक करें, अगर सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सिस्टम पर जाइए, सेटिंग पर जाके और उसके बाद पावर सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए, ठीक है। यहाँ पे सिस्टम अपडेट का जो ऑप्शन है उसको आप अपडेट कर दीजिए। सिस्टम अपडेट होने के बाद जाके आपका Problem Solve हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका Camera Freeze Problem Solve करने का सॉल्यूशन।
अगर आपको कभी भी प्रॉब्लम आते हैं कैमरा फ्रीज का तो आप सिंपली इस सॉल्यूशन को फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.